नमस्कार बच्चों, आज हम जिस टॉपिक या बिंदु पर चर्चा करेंगे वह है विद्युत धारा, electricity. और विद्युत धारा के मुख्य बिंदु जिस पर हम चर्चा करेंगे उसे देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि विद्युत धारा के अंतर्गत परमाणु की संरचना कैसे होती है, इसको देखेंगे। उसके बाद देखेंगे विद्युत धारा की दिशा, विद्युत धारा की दिशा कैसी होती है इलेक्ट्रॉन के समकक्ष में, इसको देखेंगे। उसके बाद देखेंगे विद्युत धारा के क्या-क्या स्रोत हैं मुख्य। तो चलिए आज की चर्चा को हम शुरू करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। हम सभी जानते हैं कि आवेश दो प्रकार के होते हैं। आवेश दो प्रकार के होते हैं, धन आवेश और दूसरा होता है ऋण आवेश। समान आवेशों के बीच क्या होता है? प्रतिकर्षण होता है। समान आवेशों के बीच प्रतिकर्षण होता है और असमान आवेशों के बीच आकर्षण होता है। आवेशों के बीच लगने वाले इसी आकर्षण और प्रतिकर्षण बल को क्या कहते हैं? स्थिर विद्युत बल कहते हैं। आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण और प्रतिकर्षण बल को स्थिर विद्युत बल कहते हैं। और ये आवेश जब किसी सुचालक माध्यम जैसे लोहा, तांबा, सिल्वर से होकर चलने लगता है या बहने लगता है, तब हम इसे क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं या electricity कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला बिंदु है परमाणु की संरचना। हम सभी जान रहे हैं सभी पदार्थ क्या होते हैं? परमाणु से बने होते हैं। और परमाणु के केंद्रीय भाग जो होता है, इसका नाभिक होता है, उसमें क्या होते हैं? प्रोटान और न्यूट्रॉन शामिल होते हैं। और उनकी बाहरी कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? चक्कर लगाते हैं। जो प्रोटान होता है, देख रहे हैं हम चित्र में कि वह क्या होते हैं? धनावेशित होते हैं, धनावेशित कण होते हैं। न्यूट्रॉन होते हैं वे उदासीन होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वे ऋणावेशित होते हैं। आगे देखते हैं इसी को और थोड़ा विस्तार से। परमाणु की संरचना को। वास्तव में सभी वस्तुएं परमाणु से क्या होती हैं? बनी होती है। इसका मध्य भाग जिसे नाभिक भी कहते हैं, दो प्रकार के भारी कणों, न्यूट्रॉन जो विद्युत उदासीन होता है और प्रोटान जो धनावेशित होता है, से मिलकर बना होता है। साथ ही साथ इसके चारों ओर अत्यधिक हल्के कण जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऋणावेशित होते हैं, वे क्या करते हैं? इनके चारों ओर, नाभिक के चारों ओर क्या करते हैं? घूमते रहते हैं।
आगे देखते हैं, हल्के होने के कारण इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जा सकते हैं, जबकि न्यूट्रॉन और प्रोटॉन क्या होते हैं, भारी होते हैं। और इसी इसके भारीपन के कारण क्या होते हैं, ये नाभिक में ही बने रहते हैं और घूमने में समर्थ नहीं होते हैं, मतलब ये नाभिक में ही रहते हैं। अपनी सामान्य अवस्था में परमाणु के अंदर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, संख्या में समान होते हैं, मतलब बराबर बराबर मात्रा में ये होते हैं प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। विपरीत और समान आवेश होने के कारण ये परमाणु को क्या करते हैं, उदासीन बना देते हैं जब समान होते हैं तो। परमाणु की इस संरचना के आधार पर वस्तुओं के आवेशित होने की घटना को समझा जा सकता है। कैसे? जैसे कि एक उदाहरण ले सकते हैं, जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है, रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है, तब छड़ में से कुछ इलेक्ट्रॉन मजबूती से न बंधे होने के कारण क्या हो जाते हैं, वे निकलकर रेशम में चले जाते हैं। इस प्रकार कांच की छड़ में ऋण आवेश की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, जिसके कारण वह धनावेशित हो जाता है और रेशम में अतिरिक्त ऋण आवेश आ जाने के कारण वह ऋण आवेशित हो जाता है। कहने का अर्थ है कि कांच में जो ऋण आवेश होता है वे कमी होता है, जिसके कारण वह धनावेशित हो जाता है और रेशम में ऋण आवेश आ जाने के कारण वह ऋण आवेशित हो जाता है। अगला बिंदु है वह है विद्युत धारा की दिशा। यदि एक धनावेशित और ऋण आवेशित वस्तु को एक चालक तार द्वारा जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, तो इलेक्ट्रॉन चालक में से होकर ऋण सिरे से धन सिरे की ओर बहने लगेंगे। जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वे क्या होंगे, ऋण सिरे से धन सिरे की ओर बहने लगेंगे। हम जान रहे हैं कि प्रचलित प्रथा के अनुसार क्या कहा जाता है, कहा जाता है कि विद्युत धारा धन सिरे से ऋण सिरे की ओर प्रवाहित होती है इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में, अर्थात विद्युत धारा को इलेक्ट्रॉन बहाव के विपरीत माना जाता है। यहाँ पे हम चित्र में भी देख पा रहे हैं कि डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ये धन सिरा और ऋण सिरा है, तो धन सिरा से ऋण सिरा की ओर क्या कर रहे हैं, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, और उसके विपरीत दिशा में क्या है, इलेक्ट्रॉन की दिशा है। मतलब एक दूसरे के अपोजिट होते हैं ये। धन से ऋण की ओर इलेक्ट्रिक करंट बहता है और ऋण से धन की ओर इलेक्ट्रॉन के बहाव होते हैं। अगला है विद्युत धारा के स्रोत। विद्युत धारा का ही एक विद्युत सॉरी विद्युत ऊर्जा का ही एक रूप है। जो विद्युत धारा है वो क्या है? विद्युत ऊर्जा का ही एक रूप है, जिसे अन्य ऊर्जाओं के रूपांतरण द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। जैसे उदाहरण की बात करें तो रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा किसमें किसमें मिलता है? विद्युत सेल, है ना। विद्युत सेल जो होता है उसमें क्या होता है? रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में बदलाव होता है। और इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है? टॉर्च में, ट्रांजिस्टर में, रेडियो में। सौर ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा, सौर ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा जो उदाहरण है वह है सौर सेल। और इसका उपयोग क्या है? सौर पंप के रूप में और कृत्रिम उपग्रह इसी सौर ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा के रूप में उपयोग करते हैं। अगला है यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा। तो यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा के उदाहरण है डायनेमो और जनित्र। तो ये है विद्युत ऊर्जा के स्रोत। तो आज के इस वीडियो में हमने मुख्य रूप से विद्युत ऊर्जा के बारे में और परमाणु के बारे में और उनके स्रोत के बारे में चर्चा किया। आगे भी हमसे ऐसे एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।